नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi, मैं फिर से स्वागत करता हूं आपका अपनी इस वीडियो में। देखिए, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की मैं शुरुआत कर चुका हूं। आपको इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन वाला जो playlist है उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उस लिंक पे जाके जितनी भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड मैं वीडियोस बना रहा हूं आपको मिल जाएंगे, आपकी यूपीएससी पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। United Nations के बारे में जो बेसिक बातें थी वो मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूं। यहाँ पे जो प्रिंसिपल ऑर्गन्स है United Nations Organization में, इसके बारे में बात करेंगे। और आज एक और वीडियो में आपको प्रोवाइड करूंगा United Nations डेवलपमेंट प्रोग्राम के बारे में, जो कि इस वीडियो के आधे एक घंटे बाद ही आपको मिल जाएगा। उसका लिंक भी आपको इसी playlist में मिल जाएगा जो कि आपका नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की। तो आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो बिल्कुल कर लीजिए। मेरे द्वारा बनाई गई कुछ और वीडियोस को देखने के लिए आप ज्वाइन बटन दबा के चैनल के मेंबर भी बन सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको इस लेक्चर की पीपीटी, पीडीएफ, साथ साथ इंस्टाग्राम पे फॉलो करके अपनी जेन्युइन डाउट्स पूछ सकते हैं, आपकी जेन्युइन क्वेरीज के मैं जवाब दूंगा। United Nations के छह प्रिंसिपल ऑर्गेनाइजेशन है। पहला प्रिंसिपल ऑर्गेनाइजेशन आपका general assembly, ओके। दूसरा security council. Security council में वैसे तो केवल पंद्रह मेंबर्स है, जिसमें से पांच मेंबर की बहुत चलती है, लेकिन ओवरऑल United Nations Organization में कुछ भी Security Council की मर्जी के बिना नहीं होता है। फिर इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, फिर the trusteeship council, international court of justice, UN secretariat. ये है principal organisation of United Nations. वैसे तो United Nations के अंदर बहुत सी स्पेशलाइज्ड एजेंसी आती है, जैसे कि वर्ल्ड बैंक ग्रुप आता है, WHO आता है, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, यूनेस्को, इन सबको हम लोग अलग से देखेंगे। यूएन के चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर कौन है? Secretary general. याद रखिएगा, United Nations की general assembly का प्रेसिडेंट अलग होता है और United Nations का जो चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर है वो अलग होता है, वो होता है सेक्रेटरी जनरल, जो कि है पोर्तुगीज पॉलिटिशियन अभी के लिए एंटोनियो गुटेरस। एक जनवरी 2017 से तो एंटोनियो गुटेरस साहब ने अपना पांच साल का टर्म शुरू किया था एक जनवरी 2017 को। ओके, 2022 तक का इनका टर्म है, हो सकता है 2022 के बाद इनके टर्म को आगे और एक्सटेंड कर दिया जाए। यूएनओ को पैसा असेस्ड कंट्रीब्यूशन भी मिलते हैं, वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन मिलते हैं। जितने भी मेंबर्स हैं आपकी United Nations Organization की जो general assembly में बैठते हैं, उनके कुछ असेस्ड कॉन्ट्रीब्यूशंस होते हैं उनकी इकोनॉमी के हिसाब से, और कुछ वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन जो वो अपनी अपनी श्रद्धा से देना चाहें। होता है ना कि आप मंदिर में जाइए तो वहां पे दान पेटी में आप अपनी श्रद्धा से कुछ पैसा डाल देते हो, कुछ इस टाइप का सिस्टम है। आगे बात करिए, पहला प्रिंसिपल ऑर्गेनाइजेशन है general assembly. General assembly main deliberative assembly है United Nations की। और खास बात दोस्तों ये है कि general assembly के पास ही सारी की सारी ताकत होनी चाहिए, बट अनफॉर्चुनेटली ये जो पूरा का पूरा सिस्टम चलता है United Nations का, इसमें सबसे ज्यादा ताकत अगर किसी एक ऑर्गेनाइजेशन के पास है तो वो है Security Council. General assembly भी पावरफुल है, बट general assembly द्वारा किसी भी रेजोल्यूशन को Security Council का कोई भी परमानेंट मेंबर वीटो कर सकता है।
सो इफेक्टिवली जब बात आती है पीस और सिक्योरिटी की, ताकत को दिखाने की, तो security council बहुत ज्यादा ताकतवर हो जाता है। इसीलिए बहुत लंबे समय से मांग चल रही है कि United Nations के सिस्टम को रिफॉर्म करना चाहिए, बट रिफॉर्म की तरफ कुछ हो नहीं पा रहा है अभी। तो अभी के लिए security council सबसे ज्यादा ताकतवर है, इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले देखते हैं general assembly में होता क्या क्या है। तो मेन डिलिबरेटिव असेंबली है, रेजोल्यूशंस, कोई इंपॉर्टेंट दुनिया का इशू, उसके बारे में बातचीत होती है इस general assembly में। रेगुलर हर साल पे इसके सेशंस होते हैं, कभी-कभी कुछ इमरजेंसी सेशंस भी बुलाए जाते हैं। असेंबली का एक प्रेसिडेंट होता है और ये प्रेसिडेंट आपस में जो मेंबर स्टेट्स है general assembly में वो इलेक्ट करते हैं। तो ये बात याद रखिएगा, president and secretary general of United Nations, ये दो अलग-अलग पोस्ट हैं। ये जो प्रेसिडेंट है ये general assembly का प्रेसिडेंट है और एंटोनियो गुटरेस पूरे के पूरे United Nations के सेक्रेटरी जनरल ने चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर है। ओके, बात की जाए पहला सेशन कब हुआ था general assembly का, 10 जनवरी 1946 को Methodist Central Hall in London में हुआ था। उस समय पे इक्यावन नेशंस थे। अभी के लिए general assembly करती क्या क्या है, तो भैया पीस और सिक्योरिटी के मैटर्स को इशू करता है, नए मेंबर्स को अगर इंक्लूड करना है United Nations के सिस्टम में तो उसको डिस्कस करता है। बजटरी मेथड कि भैया कौन कौन से हेड में कितना पैसा खत्म करना है, कितना पैसा कहां से आया, किसके पास कितनी वोटिंग पावर, इन सब चीजों के बारे में general assembly में बातचीत होती है। खास बात दोस्तों ये है कि general assembly में जो रेजोल्यूशंस लिए जाते हैं हर रेजोल्यूशन बाउंडिंग नहीं होता है। ओके, कुछ इंपॉर्टेंट देखिए, बाइंडिंग डिसीजंस लेने की ताकत United Nations के सिस्टम में केवल एक ऑर्गेनाइजेशन के पास है, वो security council के पास है। तो मान लीजिए सीरिया में सिविल वॉर चल रहा है, या फिर आप आईसिस की बात कर लो, इस्लामिक स्टेट, तो इस्लामिक स्टेट ने रक्का नाम का शहर है, वहां पे बवाल मचा रखा है। अभी वहां पे बवाल मचा रखा है तो, तो United Nations के ऊपर जिम्मेदारी बैठती है कि भैया रक्का में इतना बवाल मचा हुआ है, वहां पे लोग परेशान हो रहे हैं, तो कुछ करिए। तो वहां पे अगर कोई एक्शन लेना है तो security council इस बात के ऊपर डिसीजन लेगा कि इलेक्शन लेना है या नहीं लेना है। असेंबली रिकमेंडेशन दे सकता है, तो United Nations के अंदर जितनी भी चीजें होती हैं उसके रिकमेंडेशंस असेंबली दे सकता है। पीस और सिक्योरिटी के मैटर में रिकमेंडेशन देना पॉसिबल नहीं है United Nations की असेंबली के लिए, general assembly के लिए। क्यों? जिन मैटर्स में security council ऑलरेडी बातचीत कर रहा है और अगर वो पीस और सिक्योरिटी के मैटर हैं तो उसमें general assembly कोई भी बातचीत नहीं करेगी। हाँ, अगर कोई नया इशू आता है general assembly के पास तो वहां पे रेजोल्यूशंस पास करके या अपना व्यू पॉइंट general assembly दे सकती है। लेकिन पीस और सिक्योरिटी के मैटर्स में अगर किसी चीज को ऑथोराइज करना है तो security council का अप्रूवल मैंडेटरी है। अब बात की जाए security council की, दुनिया भर के देशों में पीस और सिक्योरिटी को मेंटेन करने के लिए रिकमेंडेशन देना, ये काम किसका है? Security council का। तो कहीं पे वॉर हो रहा है, उस वॉर में शांति समझौता कराना, सीज फायर कराना, ये सब चीजें कौन करता है? यूएन Security Council करती है। पांच परमानेंट मेंबर्स हैं, China, France, Russia, United Kingdom and United States. दस नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं, तो टोटल मेंबरशिप कितनी हुई security council की? पंद्रह।
इन पांच मेंबर्स के पास वीटो पावर है और ये पांच मेंबर्स आज की डेट में इस हद तक बट चुके हैं कि किसी ना किसी इशू पे कोई ना कोई कंट्री तो वीटो कर ही देता है, ठीक है ना। तो अगर इंडिया के अगेंस्ट कुछ होगा तो ऑब्वियस सी बात है रशिया, पहले तो रशिया वीटो करता था, अब यूएस हमारे सपोर्ट में आ गया है, फ्रांस हमारे सपोर्ट में आ गया है। तो मतलब दुनिया इतनी बटी हुई है कि किसी मेजर एक्शन से पहले कोई ना किसी का वीटो तो देखिए आ ही जाता है। जो बाकी दस नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं उनके पास कोई भी वीटो पावर नहीं है, वो दो ईयर टर्म्स करते हैं। ओके, मतलब कि अगर आप नॉन परमानेंट मेंबर बनते हो तो आप दो साल का टर्नओवर करोगे। दो हज़ार इक्कीस में इंडिया एक नॉन परमानेंट मेंबर बनने वाला। अभी के लिए जो दस नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं उनके बारे में आपके सामने स्क्रीन पे लिखा हुआ है। पचास ऐसे United Nations के मेंबर स्टेट्स हैं जो कि आज तक कभी भी Security Council के मेंबर नहीं बने हैं। Okay, Security Council is a very important organisation. अगर कुछ भी करना है, कोई भी एक्शन लेना है तो कौन लेगा? Security Council लेगा। फिर बात करते हैं यूएन सेक्रेटेरिएट की। यूएन सेक्रेटेरिएट को हेड करते हैं हमारे सेक्रेटरी जनरल जो कि हैं आपके एंटोनियो गुटेरेस, पुर्तगाल के हैं। इनको असिस्ट करते हैं डेप्यूटी सेक्रेटरी जनरल और इनकी मदद करने के लिए staff of international civil servants है। तो कल की डेट में आप आईएएस बन जाते हो, आईएएस बन के आपने बहुत अच्छा काम किया है अपने जिले में, हर जगह पे सेंट्रल गवर्नमेंट आपसे बहुत खुश हो, उनके आप चाहते हो, तो हो सकता है कि आपको वो यूएन सेक्रेटेरिएट में डेप्यूटेशन दे दे। ये एक प्लम पोस्टिंग, एक बहुत इंपॉर्टेंट पोस्टिंग मानी जाती है जो हाई लेवल के आईएएस ऑफिसर्स होते हैं उनके लिए। इस यूएन सेक्रेटेरिएट में इंफॉर्मेशन के बारे में बातचीत बहुत सी, देखिए यूएन बॉडी की जो मीटिंग्स होती हैं उन मीटिंग्स को कोऑर्डिनेट करना, तो चाहे general assembly की मीटिंग हो रही हो, चाहे Security Council की मीटिंग हो रही है, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल की हो रही है, किसी भी यूएन बॉडी की मीटिंग हो रही है, उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन, पूरे के पूरे मतलब जो सेंट्रलाइज्ड फंक्शनिंग है यूएन की, मतलब पूरा का पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क यूएन का कहाँ होता है? यूएन सेक्रेटेरिएट में होता है। इस यूएन सेक्रेटेरिएट का secretary general de facto spokesperson होता है, लीडर है सेक्रेटरी जनरल किसका? United Nations का, चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर है। यहां पे एक आर्टिकल अगर आप याद रख सको, article 99 of the UN charter क्या बोलता है? Secretary general can bring to the security council's attention any matter which in his opinion may threaten the maintenance of international peace and security. तो मतलब कि यूएन का सेक्रेटरी जनरल इतना ताकतवर है कि अगर उसको ऐसा लगता है कि कोई एक ऐसा पर्टिकुलर मेंबर है जो कि पूरे देश की, दुनिया की सिक्योरिटी को अफेक्ट कर सकता है, तो उस मैटर को यूएन Security Council के सामने अपने पर्सनल बेसिस पे सेक्रेटरी जनरल लेके आ सकता। पर्सनल बेसिस मतलब किसी से डिस्कस किए बिना, किसी से वोटिंग कराए बिना, खुद जाके वो Security Council से बोल सकता है कि सर देखिए यहाँ पे ये प्रॉब्लम चल रही है, आप कुछ करिए। ओके, तो ये जो सेक्रेटरी जनरल साहब दिख रहे हैं आपको, एंटोनियो गुटेरेस, काफी इंपॉर्टेंट पोजीशन है इनकी। बान की मून रहे थे दो हज़ार सत्रह तक सेक्रेटरी जनरल। अब कौन है? आपके एंटोनियो गुटेरेस साहब है। एंटोनियो गुटेरेस साहब का जो नॉर्मल टर्म है वो पांच साल का है। अगर इसके बाद इनका टर्म को एक्सटेंड किया जाता है तो दो पांच साल के टर्म हो गए तो कितने दिन तक रहेंगे? दस साल तक रहेंगे। ठीक है, क्या आगे बात करते हैं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की। ये हेग द नीदरलैंड्स में सिचुएटेड है। This is basically the primary judicial organ of UN. 1945 में बाय यूएन चार्टर ICJ को बनाया गया था। इससे पहले था permanent court of international justice, उसके बाद आया है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। इसमें 15 जजेस की अपॉइंटमेंट होती है। हर जज 9 साल का टर्म करता है। इनको अपॉइंट कौन करता है? general assembly इनको अपॉइंट करती है। वो अलग बात है कि general assembly अगर किसी को जज अपॉइंट करती है और यूनाइटेड नेशन Security Council का कोई मेंबर नहीं चाहता है तो वो उस चीज को वीटो कर सकता है। ये काम कहां से करता है international court of justice? Peace palace in Hague से ये काम करता है। इसका प्राइमरी पर्पस क्या है? एडजुडिकेट डिस्प्यूट्स अमंग स्टेट्स। तो भैया वॉर क्राइम से related, illegal state interference, ethnic cleansing, इस टाइप के जो इशू है वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस पे आते हैं। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में एक प्रॉब्लम है कि दो अलग अलग कंट्रीज अगर मिल के कोई केस लेके जाएंगे तो ही उसका, आप देखिए इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में मान लीजिए किसी दो कंट्रीज के बीच में लड़ाई चल रही है, मान लीजिए पाकिस्तान और इंडिया के बीच में लड़ाई चल रही है, ठीक है, कुलभूषण जाधव को लेके, तो भाई कुलभूषण जाधव को लेके पाकिस्तान और इंडिया के बीच में लड़ाई कर रही है कि कौन सही कौन गलत, ये इंडिया का जासूस था नहीं था, इन सब चीजों पे रूलिंग दे सकता है कौन? International court of justice. But एक प्रॉब्लम है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो भी रूलिंग देगा, जरूरी नहीं है कि वो जो कंट्रीज हैं वो उस रूलिंग को माने, वो चाहे तो उस रूलिंग को रिजेक्ट भी कर सकते हैं। तो यूएन की बॉडीज जो भी रूलिंग देती हैं वो मैंडेटरी नहीं होती किसी कंट्री के ऊपर। फॉर एग्जाम्पल यूनक्लोस का आपने नाम सुना होगा, United Nations Convention on the Law of Sea, उसके अंदर जो ट्राइब्यूनल बना है उस ट्राइब्यूनल ने ये रूलिंग दी कि जो साउथ चाइना सी है वो पूरी तरीके से चाइना को बिलोंग नहीं करता और चाइना की जो नाइन डैश लाइन है ये गलत है। चाइना ने उसके वर्डिक्ट को मानने से मना कर दिया। तो चाहे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस हो, चाहे यूएन का कोई और ऑर्गेनाइजेशन हो, अगर वो अपना कोई जजमेंट देता है, कोई रेजोल्यूशन निकालता है, तो ये जजमेंट्स, ये रेजोल्यूशंस मैंडेटरी नहीं है। बस Security Council अगर कहीं पे मिलिट्री एक्शन को रिकमेंड करेगा तो मिलिट्री एक्शन किया जा सकता है। फिर इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल की बात कर लेते हैं। ये इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल का जो काम है बहुत ब्रॉड है। general assembly की मदद करता है किस चीज में? पूरी दुनिया में इकोनॉमिक और सोशल कोऑपरेशन और डेवलपमेंट को बढ़ाने में। ECOSOC के चौवन मेंबर्स हैं जिनको इलेक्ट किया जाता है general assembly के द्वारा। हर मेंबर का एक तीन साल का टर्म होता है। प्रेसिडेंट को एक साल के टर्म के लिए इलेक्ट किया जाता है। ECOSOC में बहुत सी स्मॉल और मिडिल पावर्स आती हैं। इनकी मीटिंग होती है एक बार जुलाई में, या तो न्यूयॉर्क में होगी या जेनेवा में होगी। ECOSOC को बहुत बार इस बात के लिए क्रिटिसाइज भी किया गया है, ये ठीक तरीके से काम नहीं करता। अब चलिए, क्रिटिसाइज तो बहुत सारे किया जाता है। ECOSOC की बहुत सी सब्सिडरीज बॉडीज हैं, जैसे United Nations Permanent Forum on Indigenous Issues, United Nations Forum on Forest, United Nations Statistical Commission, the Commission on Sustainable Development, ऐसी बहुत सी ECOSOC की सब्सिडरी बॉडीज भी हैं। बहुत से नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस को कंसल्टेटिव स्टेटस प्रोवाइड करता है ये ECOSOC.
2004 तक 2200 ऑर्गेनाइजेशंस को कंसल्टेटिव स्टेटस दिया जा चुका है ECOSOC द्वारा। फिर बात करते हैं Trusteeship Council. Trusteeship Council को 1945 में बनाया गया यूएन चार्टर के द्वारा, चैप्टर 13 के अंदर। यहाँ पे इस Trusteeship Council का देखिए, अभी के लिए Trusteeship Council एग्जिस्टेंस नहीं है। उन्नीस सौ चौरानवे में Trusteeship Council ने काम करना बंद कर दिया। इस Trusteeship Council को बनाया क्यों गया था? 1945 में जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ, उसके बाद बहुत 11 ऐसी ट्रस्ट टेरिटरीज थी। देखिए 11 ट्रस्ट टेरिटरीज थी जिनको सात मेंबर स्टेट्स के एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर रखा गया। ये मेंबर स्टेट्स पहले कॉलोनियल कंट्रीज की तरह इन 11 की 11 ट्रस्ट टेरिटरीज का खून चूस रही थी। जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लीजिए इंडिया को अगर आजादी नहीं मिलती उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो हो सकता है इंडिया को यूके के अंदर एक ट्रस्ट टेरिटरी की तरह रख दिया जाता, और यूके चूंकि पहले कॉलोनियल पावर थी, वो इंडिया के ऊपर एज अ ट्रस्ट टेरिटरी काम कर रहा होता, वो इंडिया की मतलब इंडिया यूके की एक ट्रस्ट टेरिटरी हो जाती। उस केस में होता क्या कि जो Trusteeship Council है, ये वाले लोग इंडिया में बार बार आते और ये देखते कि क्या इंडिया का जो मैनेजमेंट हो रहा है यूके के द्वारा एज अ ट्रस्ट टेरिटरी वो सही तरीके से हो रहा है या नहीं हो रहा है। कुल मिला के जो पेरेंट मेंबर था वो ट्रस्ट टेरिटरी के रिस्पेक्ट में एक रिस्पॉन्सिबिलिटी रखता था कि भाई धीरे धीरे हम यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन को इवॉल्व करेंगे, गवर्नेंस को इन्वॉल्व करेंगे और धीरे धीरे ये कंट्रीज इंडिपेंडेंस पा जाएंगी, यहाँ पे सेल्फ गवर्नमेंट आ जाएगी। 1994 तक सारी की सारी 11 की 11 ट्रस्ट टेरिटरीज को सेल्फ गवर्नेंस या इंडिपेंडेंस मिल चुकी थी, इसलिए Trusteeship Council ने उन्नीस सौ चौरानवे में काम करना बंद कर दिया। उन्नीस सौ चौरानवे तक Trusteeship Council ने बहुत सही तरीके से काम किया गया था। सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म होने के बाद 11 ट्रस्ट टेरिटरीज जो कि गुलाम थी बाकी देशों की, उन देशों को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई कि इन गुलाम टेरिटरीज को या तो आप सेल्फ गवर्नेंस दीजिए, इंडिपेंडेंस दीजिए। जैसे इनको इंडिपेंडेंस मिल गई 1994 में Trusteeship Council को खत्म कर दिया गया। आगे बात करेंगे यूएन की स्पेशलाइज्ड एजेंसीज की और फिर अलग-अलग प्रोग्राम्स जैसे कि यूएनडीपी, यूएनईपी, यूएनएफपीए, इन सब चीज़ों के बारे में मैं सबसीक्वेंट वीडियोस में आपको बताऊंगा। So thank you for watching friends, I hope आपको कुछ सीखने को मिला होगा। Have a great day, good bye.